कर्ण की मृत्यु का सर्वप्रथम कारक तो स्वयं आश दुर्वासा ही हैं। कुंती को यह वरदान देते समय कि वह किसी भी देव का आह्वान करके उनसे संतान प्राप्त कर सकती है, इस वरदान के परिणाम के बारे में नहीं बताया। इसलिए कुंती उत्सुकतावश सूर्यदेव का आह्वान करती है और यह ध्यान नहीं रखती कि विवाह पूर्व इसके क्या परिणाम हो सकते हैं, और वरदानानुसार सूर्यदेव कुंती को एक पुत्र देते हैं। लेकिन लोकलाज के भय से कुंती इस शिशु को गंगा जी में बहा देती हैं। तब कर्ण महाराज धृतराष्ट्र के सारथी अधिरथ और उनकी पत्नी राधा को मिलता है। वे उसका लालन पालन करते हैं और इस प्रकार कर्ण की क्षत्रिय पहचान निषेध कर दी जाती है। कर्ण न कि युधिष्ठिर या दुर्योधन हस्तिनापुर के सिंहासन का वास्तविक अधिकारी था, लेकिन यह कभी हो ना सका क्योंकि उसका जन्म और पहचान गुप्त रखे गए। देवराज इंद्र, जिन्होंने बिच्छू के रूप में कर्ण की क्षत्रिय पहचान उसके गुरु के सामने ला दी और अपनी पहचान के संबंध में अपने गुरु से मिथ्या भाषण के कारण, जिसके लिए कर्ण स्वयं दोषी नहीं था क्योंकि उसे स्वयं अपनी पहचान का ज्ञान नहीं था, उसके गुरु ने उसे सही समय पर उसका शस्त्रास्त्र ज्ञान भूल जाने का श्राप दे दिया। गाय वाले ब्राह्मण का श्राप की जिस प्रकार उसने एक असहाय और निर्दोष पशु को मारा है, उसी प्रकार वह भी तब मारा जाएगा जब वह सर्वाधिक असहाय होगा और उसका ध्यान अपने शत्रु से अलग किसी अन्य वस्तु पर होगा। इसी श्राप के कारण अर्जुन उसे तब मारता है जब उसके रथ का पहिया धरती में धंस जाता है और उसका ध्यान अपने रथ के पहिए को निकालने में लगा होता। धरती माता का श्राप की वह नियत समय पर उसके रथ के पहिए को खा जाएगी और वह अपने शत्रुओं के सामने सर्वाधिक विवश हो जाएगा। भिक्षुक के भेष में देवराज इंद्र को कर्ण द्वारा अपनी लोक प्रसिद्ध दान प्रियता के कारण अपने शरीर पर चिपके कवच कुंडल दान में दे देना। शक्ति अस्त्र का घटोत्कच पर चलाना, जिसके कारण वह वचनानुसार दूसरी बार इस अस्त्र का उपयोग नहीं कर सकता था। माता कुंती को दिए दो वचन। महाराज और कर्ण के सारथी पांडवों के मामा शल्य, जिन्होंने सत्रहवें दिन के युद्ध में अर्जुन की युद्ध कला की प्रशंसा करके कर्ण का मनोबल गिरा दिया। युद्ध से कुछ दिन पूर्व जब कर्ण को यह ज्ञात होता है कि पांडव उसके भाई हैं, तो उनके प्रति उसकी सारी दुर्भावना समाप्त हो गई, पर दुर्योधन के प्रति निष्ठ होने के कारण वह पांडवों अर्थात अपने भाइयों के विरुद्ध लड़ा, जबकि कर्ण की मृत्यु होने तक पांडवों को यह नहीं पता था कि कर्ण उनका ज्येष्ठ भाई है। द्रौपदी का अपमान करना, द्रौपदी को वैश्या कहाना। श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को यह आदेश देना कि वह कर्ण का वध करे, जबकि वह अपने रथ के धन से पहिए को निकाल रहा होता है। भीष्म पितामह, क्योंकि उन्होंने अपने सेनापतित्व में कर्ण को लड़ने की आज्ञा नहीं दी।